नमस्कार, देश और दुनिया की महत्वपूर्ण करंट अफेयर न्यूज के साथ मैं कुणाल आप सभी का संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं वे कौन से विषय हैं जिन पे हमें आज बात करनी है। तो आप लोग की स्क्रीन पर ये आज की करंट अफेयर न्यूज़ है जिनसे संबंधित सभी बातों को आज जानना रहेगा। तो चलते हैं इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं और हमारी पहली करंट अफेयर न्यूज़ को जान समझ लेते हैं। तो यहाँ पे बात की जा रही है सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल की। तो यह जो न्यूज़ है यह चर्चाओं में क्यों आई है, तो पता लगता है कि आज गुजरात सरकार ने वन वेब और भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के साथ में एक समझौता ज्ञापन किया है। अब यह समझौता क्या कह रहा है, तो हमें पता लगता है कि गुजरात सरकार ने इनसे समझौते में बात की है कि गुजरात में एक सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट स्थापित की जाएगी। तो यहाँ पर आगे पता लगता है कि ये जो सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट है यह कहाँ स्थापित की जाएगी, तो पता लगता है कि गुजरात के मेहसाणा जिले के जोताना नामक एक जगह है, इस जगह पर इस साइट को स्थापित किया जाएगा। तो हमें यहाँ पे यह भी पता लगता है कि वन वेब की फिलहाल जो चाहत है या जो इसका इनिशिएटिव है उसमें बात की गई है कि भारत में दो सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट्स को स्थापित किया जाएगा। अब जब दो साइट्स को स्थापित करना है भारत में और पहली मेहसाणा जिले में है तो भाई दूसरी कहाँ है, यानी कि पहली तो हमने गुजरात को दे दी, तो दूसरी कहाँ स्थापित की जाएगी, तो दूसरी जो स्थापित होगी यह तमिलनाडु राज्य में स्थापित होगी। हालांकि अभी इससे संबंधित सभी निर्णय नहीं लिए गए हैं, लेकिन आप लोग को यह बात ध्यान रखनी है, गुजरात और तमिलनाडु। जो गुजरात में साइट स्थापित की जाएगी उससे संबंधित बातों में यह पता लगता है कि इसके ऊपर लगभग 100 करोड़ रुपए का व्यय किया जाना है, जो कि मात्र इसकी पहले चरण की ही राशि है। तो महत्वपूर्ण बात है अपने आप में। यहाँ हमें यह भी पता लग रहा है कि जो गुजरात में साइट स्थापित होगी इसे वर्ष 2023 में ही शुरू कर दिया जाएगा, यानी कि बहुत अधिक इंतजार नहीं करना पड़ेगा मेहसाणा जिले के इन लोगों को, और जल्द ही इनको बेहतर और नेटवर्क सुविधा प्रदान की जाएगी। बात समझ रहे हैं इसमें। तो आगे हमें और यहाँ पर देखने तो यह पता लगता है कि इसका उद्देश्य क्या है, यानी कि सरकार भारत में यह कार्यक्रम क्यों शुरू कर रही है। तो इससे पता लग रहा है कि भारत सरकार चाहती है कि व्यवसाय जो कर रहे हैं, जो उपभोक्ता हैं और स्कूल के जो विद्यार्थी हैं और अध्यापक हैं, इसके साथ साथ ही जो भी अन्य लोग उस क्षेत्र में रह रहे हैं, उन सभी लोगों को हाई स्पीड इंटरनेट प्रोवाइड किया जाएगा, जो इसकी लिटरेसी बहुत लो होगी, यानी कि लो लिटरेसी वाली कनेक्टिविटी इन लोगों को प्रोवाइड की जाएगी। तो महत्वपूर्ण बात है अपने आप में, यह इसका उद्देश्य है। साथ ही सरकार ने जो है डील की है, इसमें बात की गई है कि जो भी सुविधाएं प्रोवाइड की जाएगी वह किफ़ायती दरों पे, यानी कि सस्ती दरों पे प्रोवाइड की जाएगी और अच्छी सुविधाएं प्रोवाइड की जाएगी। इसी क्रम में हमें यह पता लगता है कि भारत सरकार का डिजिटल इंडिया प्रोग्राम चल रहा है। भारत सरकार चाहती है कि भारत में सभी क्षेत्रों तक डिजिटलाइजेशन को बढ़ावा दिया जाए और जो भी लोग पीछे रह गए हैं, कौन से लोग पीछे रह गए हैं, जैसे कि जो गाँव में लोग रह रहे हैं, जिला पंचायतों से संबंधित लोग हैं, या जो लोग स्थानीय प्रशासनिक निकायों में काम कर रहे हैं, सरकारी विभागों में काम कर रहे हैं, अगर वे लोग पीछे रह गए हैं और जो दूर दराज के क्षेत्र हैं वहां तक इन सभी सेवाओं का विस्तार नहीं हो पाया, तो सरकार चाहती है कि डिजिटल इंडिया पहल के तहत वहां सभी लोगों तक यह सुविधाएं पहुंच जाए।
ठीक है, तो महत्वपूर्ण बात है अपने आप में। यहाँ पर हमें एक बात और पता लग रही है कि जिस समय यह जो साइट है इसको स्थापित किया जाएगा, चाहे गुजरात में स्थापित किया जा रहा हो या फिर तमिलनाडु में, तो वहाँ यह जो प्रोग्राम है यह वहाँ रोजगार के नए नए अवसरों का सृजन भी करेगा। ऑब्वियस सी बात है, एक विदेशी कंपनी भारत में काम करेगी तो भाई उसको कर्मचारियों की जरूरत पड़ेगी, उसको लेबर की जरूरत पड़ेगी। तो ऐसी स्थिति में जो स्थानीय लोग होंगे उन लोगों को रोजगार मिलेगा और अच्छी एक उनको वेतन प्राप्त होने लगेगा, अच्छा जीवन वो जिएंगे। तो इस वजह से जो यह प्रोग्राम है इसका इकोनॉमी में भी महत्वपूर्ण सिग्निफिकेंस है और राज्य की जो आर्थिक स्थिति है, जो जीडीपी है, उसको बढ़ाने में भी यह मदद करेगा। तो यानी कि एक काम से हम देख रहे हैं कि कई सारे इससे रिलेटेड चीज़ें और निकल के सामने आ रही है, बहुत सारे आउटपुट आ रहे हैं इसके। ठीक है, लेकिन एक प्रश्न हम लोग के सामने यहाँ पे खड़ा हो जाता है कि इंटरनेट सुविधा प्रोवाइड कर रहे हैं और अच्छी और बेहतर सुविधा लोगों को देना चाहते हैं, लेकिन वन वेब के साथ ही बात क्यों की गई है? भारत में भी तो अनेकों अनेक कंपनियां हैं ना, तो हम उनको मौका क्यों नहीं दे रहे हैं? एक तरफ तो हम कहते हैं कि आत्मनिर्भर भारत, वहीं दूसरी तरफ हम वन वेब को ला रहे हैं, उससे डील कर रहे हैं, उसको प्रोग्राम सौंप रहे हैं। तो हमें इससे संबंधित बातों से जब सोचते हैं तो हमें हल मिलता है कि यहाँ भारत सरकार चाहती है इसको इसलिए लाया जाए क्योंकि यह अपने आप में बहुत खास है। क्यों? क्योंकि वन वेब जो है यह एल ई ओ उपग्रह कंपनी यानी कि लो अर्थ ऑर्बिट में काम करती है। इसके जो भी सैटेलाइट है वो सब कहाँ पर है? लो अर्थ ऑर्बिट में है, जो हम लोगों से सबसे नज़दीकी क्षेत्र पड़ता है। यहाँ पता लगता है कि इसने अब तक 648 उपग्रह लॉन्च कर दिए हैं जो फिलहाल अलग-अलग देशों में बेहतर कनेक्टिविटी प्रोवाइड कर रहे हैं। और इसका जो लक्ष्य है वन वेब का, वह क्या है? वैश्विक संचार नेटवर्क तैयार करना। एक तो महत्वपूर्ण कार्य इसके द्वारा किए जा रहे हैं, इसलिए हम चाहते हैं कि इसको भारत में भी कार्य करने का मौका दिया जाए। ठीक है, तो जनरली क्या होता है, जनरली जो भी कंपनी है वह जो सिस्टम यूज करती है वह भूस्थैतिक उपग्रहों का उपयोग करती है, जो कहाँ पर है, वह भूमध्य रेखा से छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित है। तो इसीलिए एल ई ओ सिस्टम जो है हमारे लिए अधिक जो महत्व है वो रखता है और हमें नई नई संभावनाएं प्रोवाइड करेगा। बात समझ रहे हैं? तो भारत में इससे संबंधित अन्य और मामले क्या है, भारत सरकार चाहती है कि वह निरंतर अंतरिक्ष अन्वेषण और अंतरिक्ष सक्षम सेवाओं का प्रयोग करे और इस क्षेत्र में आगे बढ़ते रहे। क्यों? क्योंकि सरकार चाहती है कि भारत की आंतरिक सुरक्षा और राष्ट्रीय सुरक्षा मजबूत हो। यह चाहते हैं कि शहरी और क्षेत्रीय क्षेत्र जो है यहाँ पे अधिक मजबूत हो और दूर दूर के रीजन्स में यह सभी चीज़ें पहुँचे। यहाँ हमें पता लगता है कि इन सभी तकनीकों के प्रयोग से आपदा प्रबंधन में भी मदद मिलेगी, साथ ही रसद सेवाओं में भी हमें नए आयाम देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही इन तकनीकों के माध्यम से प्राकृतिक संसाधनों का मानचित्रण करने में भी मदद मिलेगी। बात समझ रहे हैं सभी लोग? तो सभी बातें महत्वपूर्ण हैं। तो अब ये बात समझ गए हैं आप, तो हम लोग चलते हैं हमारी दूसरी न्यूज़ की तरफ आगे बढ़ते हैं। हमारी दूसरी न्यूज़ क्या कह रही है? C-295 परिवहन विमान। पहली बात तो यह है कि ये जो विमान है C-295 समय समय पर चर्चाओं में रहता है। ठीक है, लगभग अगर हम स्थिति समझें तो एक साल का जो समय भी बीता है पिछला, उसमें कई बार यह सुर्खियों में आए, लेकिन आज ये न्यूज़ में क्यों है तो आपको पता लगेगा कि फिलहाल एयरबस के एक वरिष्ठ अधिकारी है, उसने एक स्टेटमेंट दिया और उसमें बताया कि नवंबर 2024 तक गुजरात के वडोदरा में एक पूरी तरह से चालू फैक्ट्री स्थापित हो जाएगी। क्यों होगी? क्योंकि यहाँ से पहला भारतीय निर्मित C-295 सैन्य परिवहन विमान 2026 के बाद जारी किया जाएगा, उसको शुरू किया जाएगा। तो महत्वपूर्ण बात है, अभी तक क्या सिस्टम था हमें यहाँ पता लगेगा, लेकिन अब काम जो है वो पूरी तरह से भारत में हो रहा है और पहली न्यूज़ भी हमारी गुजरात से संबंधित थी, दूसरी न्यूज़ भी गुजरात के वडोदरा संबंधित है। ठीक है, तो सैन्य महत्व है इसका अपने आप में। तो हमें क्या पता लग रहा है इससे संबंधित न्यूज़ में कि यह जो सुविधा है पहले हमें स्पेन से प्राप्त होती थी। क्यों? क्योंकि वहां पे एयरबस की ऑलरेडी एक फैक्ट्री चल रही है। ठीक है, कहां पर? सेविले में। तो बताते हैं कि ये जो फैक्ट्री है वह बहुत ज़्यादा बड़े क्षेत्र में फैली हुई है, तो इसी कारण क्या था कि इसके द्वारा जो बनाया जा रहा परिवहन विमान है उसकी मार्केट डिमांड बहुत ज़्यादा है। तो इसी वजह से शुरुआत में एक कार्यक्रम हम लोगों ने इसके साथ में बनाया और बात की कि भाई हम आपसे कुछ प्लेन्स लेना चाहते हैं। तो पहले बात बनी कि आपसे 16 लेंगे, लेकिन अब क्या था कि वह सभी तो हमें कहाँ से मिलेंगे, स्पेन से मिलेंगे, लेकिन अब इसके आगे का जो कार्यक्रम होगा वह पूरी तरह से भारत में ही शुरू किया जाएगा। आगे बता रहे हैं कि विमान का जो निर्माण है वह निजी क्षेत्र में भारत के पहले मेक इन इंडिया एरोस्पेस कार्यक्रम के तहत किया जाएगा। यानी कि भारत में अभी नया नया कार्यक्रम शुरू हुआ है जिसमें सरकार ने चाहा है कि प्राइवेट कंपनीज को हम मौका दें, किस लिए? मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को आगे बढ़ाने के लिए। लेकिन मेक इन इंडिया इनिशिएटिव तो खास तौर पे निजी क्षेत्र से ही जुड़ा हुआ है। तो ये खास क्यों है? क्योंकि पहली बार हम ये देख रहे हैं कि निजी कंपनियों को बोल रहे हैं कि अब आप आगे आइए और डिफेंस का जो क्षेत्र है उसमें भी भूमिका निभाइए। अब तक हमें पता लगता है कि भारत में यह जो स्थान था ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने लिया हुआ था, यानी कि अब तक अधिकांश जो भी विमान तैयार होते थे या तो वो ये बनाता था या हम विदेशों से लेकर के इसके माध्यम से असेंबल करते थे या फिर विदेशों से ही पूरी तरह से चालू विमान हम खरीद लिया करते थे। आगे हमें पता लगते हैं इससे संबंधित कुछ बीती बातें, जैसे कि दिसंबर 2021 में भारत ने 21,935 करोड़ रुपए की लागत से इंडियन एयरफोर्स के पुराने जो एवरो विमान है उनको रिप्लेस किया और उनको रिप्लेस करने के लिए क्या बात हुई कि छप्पन एयरबस C-295 विमान लिए जाएंगे इससे। अब छप्पन विमान जो थे उन सभी में से पता लगता है कि हमें 16 विमान जो हैं वो तो स्पेन से मिलेंगे, लेकिन इसके आगे भी तो कार्यक्रम है ना, 40 विमान हमें और भी लेने हैं। तो उसके लिए बात यह हुई कि जो बाकी के 40 विमान हैं इन सभी का कार्यक्रम भारत में किया जाएगा और भारत में इसे टाटा एडवांस सिस्टम के माध्यम से असेंबल किया जाएगा। तो यानी कि यह जो ये काम है ये हो तो रहा ही है एयरबस के माध्यम से, लेकिन इसके साथ ही साथ जो हमारी कंपनी है TASL ये भी इसको मदद करेगी और इन विमानों को जल्द से जल्द असेंबल करके तैयार किया जाएगा ताकि भारतीय सैन्य क्षेत्र को और अधिक मजबूती प्रदान की जाए। बात महत्वपूर्ण है अपने आप में। तो हम आगे चलते हैं, हमें देखने को मिलती है कुछ खास बातें C-295 से संबंधित। तो क्या खास बातें हैं? बता रहे हैं कि यह एक सामरिक परिवहन विमान है, यानी कि डिफेंस में इसका बहुत विशेष महत्व है।
अब शुरुआत में जब पता लगता है तो इसको एक कंपनी थी जिसका नाम सी ए एस ए था। कहाँ की है? स्पेनिश कंपनी है। तो शुरुआत में ये जो विमान था यह इसी कंपनी के द्वारा तैयार किया जाता था, लेकिन बाद में इसको एयरबस ने टेक ओवर कर लिया, तो इसलिए अब इसको एयरबस C-295 के नाम से जाना जाता है। हमें यहाँ पर पता लगती है इसकी कुछ खास विशेषताएं। क्यों? जिस प्रकार से भारत इसकी तरफ अग्रसर हो रहा है और इसको खरीदने के लिए तत्पर है, भारत में भी कंपनी स्थापित करने का मौका दे रहा है, तो पता लगता है कि इस विमान में पैराशूट की सुविधा है, कार्गो ड्रॉपिंग है, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल इंटेलिजेंस में शामिल है, साथ साथ मेडिकल निकासी भी है। तो इन सभी खास बातों की वजह से इसको हम लेना चाहते हैं। साथ ही इसमें समुद्री गश्त की भी खास विशेषताएं शामिल हैं। तो इसीलिए इन सभी विशेषताओं के कारण ही हम इसको भारत में स्थापित करने दे रहे हैं कंपनी, और कह रहे हैं कि यहीं रह के आप बना लीजिए, कोई ऐसी हमें आपत्ति नहीं है। बात समझ रहे हैं। अब इसकी जो खास विशेषताएं हैं उसी के कारण दुनिया के अनेकों अनेक देश आज इस विमान का प्रयोग कर रहे हैं और अपने सैन्य क्षेत्र को मजबूत कर रहे हैं। अगर हम लिस्ट में नाम देखें तो स्पेन, मिस्र, Poland, Canada, Brazil, Mexico, Portuguese और अन्य देशों का नाम इसमें शामिल है। तो ये वे देश हैं जो इसको ऑलरेडी ले चुके हैं। इतनी बात सब लोग समझ गए हैं। तो यह एक महत्वपूर्ण न्यूज़ थी, किससे संबंधित? C-295 से संबंधित, जिससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ था, जो भी न्यूज़ का क्रक्स था, वो आप लोग को बता दिया गया है। इतनी बात क्लियर है तो आगे बढ़ लेते हैं और देखते हैं हमारी तीसरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ किससे संबंधित है भाई? नाटो के शिखर सम्मेलन से। अभी क्या हुआ, एक शिखर सम्मेलन रखा गया था नाटो का, हालांकि इसमें एक गैर नाटो देश जिसका नाम है यूक्रेन, उसके राष्ट्रपति भी शामिल हुए, व्लादिमीर ज़ेलेंस्की। तो कुछ महत्वपूर्ण बातें सामने आई। तो यह जो शिखर सम्मेलन था कहाँ आयोजित हुआ था? लिथुआनिया की राजधानी विलनियस में इसका आयोजन किया गया था। चलिए अब इसके आउटपुट क्या हुए और किन विषयों पर बातचीत की गई, कहाँ सहमति बनी, थोड़ा समझते हैं। तो हमें पता लगता है कि यह जो कार्यक्रम था इसका कुछ विशेष उद्देश्य था, जैसे कि इससे संबंधित जो मामला था वह मुख्य रूप से यूक्रेन से जुड़ा हुआ था और यहाँ पर यूक्रेन के जो राष्ट्रपति थे उनको बताया गया, उनको वचन दिया गया और कहा गया कि जिस प्रकार आप युद्ध की स्थिति से जूझ रहे हैं, हम जानते हैं कि लंबा समय अब बीत गया है, रशिया ने यूक्रेन पर हमला किया था और वह स्थिति आज भी बनी हुई है। लेकिन एक सोचने वाली बात है जो पूरी दुनिया देख रही है कि एक छोटा सा देश यूक्रेन इतने बड़े देश रशिया के सामने लगातार टिका हुआ है, तो उसके पीछे बड़ा कारण नाटो ही है, क्योंकि जो नाटो के सदस्य देश हैं वो लगातार इसको जो भी सपोर्ट है, वो भी असिस्टेंस हो सकता है, वो सब चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बता रहे हैं कि एक विशेष मुद्दा था यूक्रेन को नाटो का सदस्य बनाने का, हालांकि उस पर भी कोई फाइनल जजमेंट नहीं आया, लेकिन यह इससे संबंधित एक प्रस्ताव था जो उसमें बात की गई है। आगे हमें पता लग रहा है कि भाई यहाँ पर यूक्रेन की मदद करने के लिए सभी देशों ने मिलकर एक परिषद का गठन किया, जिसका नाम क्या दिया गया है, नाटो यूक्रेन परिषद। अब यह परिषद क्यों बनाई गई है? दरअसल नाटो के जो देश होते हैं उनमें सभी चीज़ें शामिल होती है और जो भी नाटो के प्रोविजंस हैं उन सभी के तहत युद्ध की स्थिति में दूसरे देश को मदद दी जाती है। लेकिन यह जो कंडीशन है यह सभी सदस्य देशों के लिए, लेकिन अभी फिलहाल जो यूक्रेन है यह इसका सदस्य तो नहीं है, लेकिन फिर भी जो भी असिस्टेंस हो सकता है वो तो इसको प्रोवाइड किया जा रहा है। पर इसके संबंधित जो नियम है या जो भी आपसी सहमति है उसको बनाने के लिए नाटो यूक्रेन परिषद बनाई गई, यानी कि आप इसमें शामिल तो नहीं है, लेकिन जो नाटो के सभी देश हैं उनके साथ मिलकर आप इस परिषद में रहेंगे और आपको युद्ध में जिन भी चीज़ों की जरूरत पड़ेगी या सभी देश जिस प्रकार से भी आपकी मदद कर पाएंगे वह सभी कार्य यहाँ किया जाएगा। इतनी बात क्लियर हो गई है सभी को। हालांकि हम यहाँ पे यह भी देखते हैं कि भाई ब्रिटेन ने एक खास रुख दिखाया है और यूक्रेन को बोल दिया कि आपको जो भी रसद की जरूरत पड़ेगी, जो भी गोला बारूद हथियार चाहिए होंगे तो हम आपको निरंतर उसकी सहायता प्रोवाइड करेंगे, सभी चीज़ें आप तक पहुंचा दी जाएगी। ठीक है, अब यह जो परिषद है इसके बारे में हम समझे तो हमें पता लगता है कि यह एक स्थायी परिषद है, यानी कि इसको लेकर के कोई भी टर्म निर्धारित नहीं किया गया है कि कब से कब तक रहेगी, तो इसको एक स्थायी रूप दिया गया है, यानी कि दीर्घकालीन चलेगी। अभी आगे हम देखते हैं तो हमें यह भी पता लग रहा है कि इसमें सभी देश शामिल है, जो सभी बातें मैं आपको बता चुका हूँ। ठीक है, तो सभी बातें जो भी इस परिषद से जुड़ी होनी चाहिए थी कि किस प्रकार से इसमें बातचीत की जाएगी, यूक्रेन को सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा, सभी देश तत्पर हैं फिलहाल यूक्रेन के सपोर्ट के लिए, हर एक बात लगता है कि मुझे आपको क्लियर हो गई होगी। तो विशेष महत्व है अपने आप में इस नाटो यूक्रेन परिषद का। बात क्लियर है? जितनी बात मैं आपको बता रहा हूं इनमें से सिंगल लाइन उठा के आपसे UPSC एग्जाम में पूछी जा सकती है। साथ ही अगर आप कोई आंसर मेंस में लिख रहे हैं तो वहां भी इनका उपयोग कर सकते हैं और अपने आंसर को और अच्छा बना सकते हैं। आगे हम बढ़ते हैं तो हमें पता लग रही है नाटो संबंधित कुछ बातें, जैसे कि क्यों बनाया गया था ये, तो हमें पता लगता है कि भाई जो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ तो उसके बाद इसको तैयार किया गया था। क्यों? एक सैन्य गठबंधन के रूप में, यानी कि जो पश्चिमी देश है उन्होंने आपस में मेलजोल बढ़ाया और शीत युद्ध की कंडीशन में रशिया से बचने के लिए इस ग्रुप को तैयार किया गया था। तो कब स्थापना की गई थी इसकी? 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में। हालांकि उस समय बताते हैं कि सिर्फ 12 ही सदस्य देश थे इसके और इन्हीं देशों ने इसकी स्थापना की गई थी। लेकिन लगातार समय और रशिया के बढ़ते प्रभुत्व को देखते हुए, चाइना के बढ़ते प्रभुत्व को देख करके पश्चिमी जो देश हैं वे छोटे-छोटे से हैं, तो उन्होंने अपना गठबंधन तैयार किया और नाटो को बड़ा रूप देने का कार्य वह लगातार कर रहे हैं। बात क्लियर है आप लोग को? तो फिलहाल आज समझे तो इसके 31 देश हो गए हैं जो इसके सदस्य हैं और इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स में है। आपसे कुछ भी चीज पूछी जा सकती है। ठीक है, तो इसका एक महत्वपूर्ण नियम यह है कि भाई अगर किसी भी देश ने नाटो के किसी भी सदस्य देश पे हमला किया तो नाटो के सभी देश उसको खुद पे हमला समझेंगे और उसके विरुद्ध कार्रवाई करेंगे। ये इसके एक महत्वपूर्ण नियम है। आगे हमें पता लगता है कि जो इसमें सदस्य देश हैं उनमें दो देश तो ऐसे हैं जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप से हैं और साथ ही जो बचे हुए 29 देश हैं वह सभी यूरोप से हैं। आगे हमें यह पता लगता है कि हाल ही में नए सदस्य के रूप में इसमें फिनलैंड को शामिल किया गया है जो इसका 31वां सदस्य कहला रहा है। हालांकि एक खास बात यह भी है कि इन लोगों ने अप्रूवल दे दिया है स्वीडन को, लेकिन उसको अभी प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, तो स्वीडन इसका थर्टी सेकेंड मेंबर हो जाएगा जब सभी प्रोसेस पूरे हो जाएंगे। बात क्लियर है इतनी आप लोग को? चलिए आगे हमें यह भी देखने को मिल रहा है कि नाटो का सदस्य कौन बन सकता है। हम देख तो रहे हैं कि यूक्रेन को लंबे समय से नाटो के देश समर्थन दे रहे हैं और चीजें प्रोवाइड करा रहे हैं, लेकिन ऐसा क्या है कि भाई अब तक जो यूक्रेन है वह इसका सदस्य नहीं बन पाया, तो इसके लिए कुछ कंडीशन होनी चाहिए जो बहुत बेसिक है, जैसे कि कोई भी यूरोपीय देश चाहे तो इसमें शामिल हो सकता है, जैसे कि यूक्रेन इस क्राइटेरिया को फॉलो करता है। वॉशिंगटन संधि के सिद्धांतों का पालन करना जरूरी है अगर आप इसमें शामिल हो रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर सुरक्षा में सहयोग करना महत्वपूर्ण बात है, लेकिन इससे पहले कुछ प्रोसीजर होता है, उस सभी को पूरा करना पड़ता है, तभी आपको एक सदस्य की दर्जा इसमें दिया जाता है। इतनी बात क्लियर है। तो कई लोग सोचते हैं कि जब वीडियो चल रहा है, हम लोग बात कर रहे हैं सदस्यता को लेकर के, तो क्या खास मानदंड है, ऐसा क्या है कि भाई इसमें यूक्रेन को नहीं शामिल किया गया? तो यदि कोई स्पेशल क्राइटेरिया है तो उस पर बात की जाए, तो ऐसा कोई क्राइटेरिया यहाँ पर नहीं है। अगर हम वर्तमान स्थिति समझें सभी नाटो देशों की, तो वह यह सभी देश हैं। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, तो ज़रा मैं फ्रेम से थोड़ा बाहर हो जाता हूं ताकि आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें। अब मैं वापस आ जाता हूं। तो यह सभी देश हैं, इसमें सबसे नया देश फिनलैंड है जो यहाँ पर सब अल्फाबेटिकली अरेंज किए हुए हैं। इतनी बात सभी को क्लियर हो गई है। तो चलते हैं फिर अब आगे बढ़ते हैं हमारी अगली न्यूज़ पे, जो किसकी बात कर रहे हैं, यह बात कर रहे हैं गोमती नदी की। तो दरअसल चर्चाओं में क्यों है मैं समझा देता हूँ, यह न्यूज़ डाउन टू अर्थ से ली गई है। तो हालांकि इसका जो क्रम है वह 2020 से जुड़ा हुआ है। तो 2020 में लॉकडाउन के समय क्या हुआ कि उत्तर प्रदेश सरकार ने एक गवर्नमेंट ऑर्डर जारी किया, सरकारी आदेश जारी कर दिया। अब यह जो सरकारी आदेश जारी किया क्या, उसमें बात की थी कि जो गोमती नदी है यह एक बारहमासी नदी नहीं है, यानी कि जनरली इसको बारहमासी नदी माना जाता है उत्तर प्रदेश में, लेकिन सरकार ने कहा कि नहीं, यह बारहमासी नदी नहीं है क्योंकि इसमें साल भर पानी नहीं बहता और कई जगह पे ये पूरी तरह से सूख जाती है। पर यह जो ऑर्डर था यह तो तीन साल पहले आया था, तो अब हम आज 2023 में इसको क्यों पढ़ रहे हैं, क्या पीछे कारण है? तो हमें पता लगता है कि ये जो ऑर्डर था इसको लेकर के निरंतर क्रिटिसाइज किया जा रहा है, लगातार इसकी आलोचना की जा रही है। अब आलोचना में जो विशेषज्ञ हैं वो अपना अलग-अलग तर्क दे रहे हैं और जो नदी अधिकार कार्यकर्ता हैं वे भी अपना तर्क दे रहे हैं, जिस वजह से यह जो सरकारी आदेश था ये चर्चाओं में आ गया है। तो हमें यहाँ पर पता लगता है कि जो सरकारी आदेश जारी किया गया था उसमें बारह नदियों को शामिल किया गया था और जो बारह नदियां शामिल थी इन्होंने सबके बारे में कहा था कि भाई ये बारहमासी नदी नहीं है, जिसमें गोमती का नाम भी शामिल था। हमें यहाँ पर यह भी पता लगता है कि इसके लिए ज़रूरी है इन्होंने ई फोकस ई फ्लो पे बात की, ठीक है। तो इन्होंने क्या कहा कि भाई यह ज़रूरी है कि ई फ्लो बना रहा है, ई फ्लो मतलब एनवायरमेंटल फ्लो जो होना चाहिए वो होना चाहिए, ज़रूरी है बारहमासी नदी के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने इसी को ही आधार बनाया, कहा कि भाई गोमती में तो ई फ्लो नहीं देखा जाता, ठीक है। इसके अलावा उन लोगों ने यह भी माना कि ऐसा हमारे पास कोई विशेष कारण या साधन नहीं है जिसके माध्यम से हम इसके फ्लो को बनाए रखें, यानी कि ऐसा कोई रिसोर्स हमारे पास भी नहीं है। तो ये दो बातें उन्होंने प्रॉपरली क्लियर कर दी थी अपने गवर्नमेंट ऑर्डर में, जिसके बाद इन्होंने इसको गैर बारहमासी नदी डिक्लेयर कर दिया था। साथ ही इन्होंने यहाँ पर यह भी बताया कि जो गोमती नदी के दोनों किनारे हैं उनके मीटर के रेडियस में आप किसी भी तरह का कंस्ट्रक्शन का काम नहीं कर सकते। इस बात को लेकर के भी इन्होंने क्लियर कर दिया। बात क्लियर है इतनी। तो यह पूरा का पूरा गवर्नमेंट ऑर्डर था, इसमें सभी नदियों की बात की गई थी। अब लगातार क्रिटिसाइज कर रहे हैं इसको, तो क्रिटिसाइज क्यों कर रहे हैं? क्योंकि भाई जो लोग इसमें बात कर रहे हैं वो ये मानते हैं कि यह नदी राजधानी में महत्वपूर्ण पानी प्रोवाइड करती है, यानी कि लखनऊ के जो लोग हैं वह इससे ही पानी प्राप्त करते हैं और उनकी जीवन के लिए यह महत्वपूर्ण बनी हुई है। तो इस प्रकार आप कैसे कह सकते हैं कि यह बारहमासी नदी नहीं है, जबकि साल भर जो वहाँ के लोग हैं वो इसी से ही पानी प्राप्त करते हैं। उन लोग का ये भी कहना है कि इस नदी का इतिहास सालों साल पुराना है, यानी कि हजारों सालों से लोग इससे पानी ग्रहण कर रहे हैं। यह नदी ऐसी है जो लगातार कई बार देखा गया है कि उत्तर प्रदेश में बाढ़ का कारण भी बनी है। साथ ही हमें यह भी पता लगता है कि इसका जो क्षेत्र है वो मानसून के समय और ज़्यादा बढ़ जाता है और जलस्तर निरंतर इस समय ऐसा हो जाता है कि बाढ़ आ जाए। साथ ही यह गंगा की प्रमुख सहायक नदी भी है। हालांकि यह बात की इन्होंने कि भाई प्रदूषण की वजह से इसके महत्व में निरंतर गिरावट हुई है और यह कई जगहों पर देखने को नहीं मिलती क्योंकि जो उसका फ्लो है वह अंडरग्राउंड हो जाता है, लेकिन नदी महत्वपूर्ण है उत्तर प्रदेश के मामले में, यह इन सभी लोगों ने सिद्ध करने का प्रयास किया और अपने अलग अलग तर्क दिए। ठीक है, यह सभी बात जो है हम लोग इस मैप में भी दे सकते हैं। इस प्रकार यहाँ से ये नदी निकलती है और यहाँ पर आकर गंगा से मिल जाती है। तो कहाँ ये नदी निकल रही है, कहाँ मिलती है, ये बात जानेंगे। हालांकि आपको उम्मीद करता हूँ मैं कि पीछे जो भी बात मैंने समझाई है गोमती नदी से संबंधित, ये क्लियर हो गई होगी। आप समझे होंगे कि गवर्नमेंट ऑर्डर क्या कह रहा था, क्या क्या बातें उसमें क्लियर थी और जो इस समय उससे संबंधित आलोचना कर रहे हैं, अपने तर्क दे रहे हैं, वे बातें क्या थी। आगे हम बढ़ते हैं तो हमें यहाँ पर पता लगता है कि गोमती नदी जो है यह कहाँ से निकलती है। एक जगह है गोमत ताल, ठीक है, वहां से निकलती है। हालांकि ये जो जगह है इसको फुलहर झील भी कहते हैं, ठीक है। तो इस जगह से ये उद्गम इसका ये जनरली हम लोग देखते हैं कि एग्जाम में कई बार ये पूछ लिया था, तो आप लोग को पता होना चाहिए। इतनी बात क्लियर है। तो यह गंगा की एक प्रमुख उपनदी है। यहाँ हमें पता लगता है कि ये कहीं जिले से गुजरती है और इनके लिए जल का महत्वपूर्ण स्रोत है, जिसमें सीतापुर, लखनऊ, बाराबंकी, सुल्तानपुर और जौनपुर शामिल है। अगर हम राज्य में इसकी कुल लंबाई की बात करें तो यह 960 किलोमीटर का एरिया कवर करती है। साथ ही सैदपुर के पास आकर यह गंगा नदी से मिल जाती है, ठीक है। किसके? गाजीपुर जिले में एक जगह है सैदपुर, जहां पर आकर ये इससे मिलती है। इतनी बात क्लियर है। हालांकि इसकी जो प्रमुख नदियां हैं उनमें कथिना, भैंसी, सरायन, गौन, रैंड, तरेउना, छोआ और आंध्र छोआ, बहता सई, कल्याणी आदि का नाम शामिल है। तो यह सभी इसकी सहायक नदियां हैं। तो आप लोग को यह पता होना चाहिए क्योंकि एग्जाम पूरी तरह से अप्रत्याशित है और बात से पूछी जा सकती है, ठीक है। आगे हमें पता लग रही है हमारे आज की लास्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो AT-1 Bond से संबंधित है। तो चर्चा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें पता लगता है कि स्टेट बैंक ने बीते दिनों दस हजार करोड़ रुपए के बॉन्ड जारी किए थे। ये कैसे बॉन्ड थे? AT-1 Bond थे।
अब जब इसने इनको जारी किया था तो ये 8.1% की कूपन दर पे जारी किए गए थे। हालांकि जो अपेक्षाएं थी स्टेट बैंक की वो पूरी नहीं हुई और लगभग बताते हैं कि अभी तक इसको 3100 करोड़ रुपए के ही बॉन्ड सब्सक्राइब किए लोगों ने। तो कहीं ना कहीं जो लोकप्रियता थी वो कम देखी गई है और लोग इसकी तरफ अभी ठीक से आकर्षित नहीं हो रहे। लेकिन जिस प्रकार से ये न्यूज़ में आया तो ज़रूरी है कि हम इस पर थोड़ी बात करें, उससे संबंधित बातों को जाने समझें। तो जब हम बातें जानते हैं तो पता लगता है कि यह एक प्रकार का स्थायी बॉन्ड है, यानी कि जिस समय इस बॉन्ड को रिलीज किया जाएगा तो आपको इससे रिलेटेड कोई भी एक एंड डेट नहीं बताई जाएगी, इसकी एक्सपायरी डेट कुछ भी नहीं होगी, ठीक है। तो ये लंबे समय तक चलेगा। अब यहाँ पर लोग थोड़ा टेंशन में आ जाते हैं, इसीलिए इसकी तरफ आगे नहीं बढ़ते। हम देख रहे हैं कि ना लोगों जल्दी नहीं आगे बढ़े और ये रुका हुआ है, तो हमें पता लगता है कि ये इसलिए रुका है क्योंकि पहली बात तो इसकी अवधि बहुत ज़्यादा लंबी है, क्योंकि बैंक चाहता है कि हमें लॉन्ग टर्म के लिए इससे पैसा मिल जाए। दूसरी बात यह पता लगती है कि इसमें जोखिम बहुत ज़्यादा है, यानी कि रिस्क है। लोग कहीं ना कहीं सोचेंगे कि पैसा वापस आएगा या नहीं आएगा। अब जब ऐसा रिस्क हो तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि जो बॉन्ड है उसकी लोकप्रियता अपने आप ही घट जाती है। हालांकि इस पे ब्याज तो बहुत ज़्यादा दिया जाता है अन्य बॉन्डों की तुलना जो देखा जा सकता है, ठीक है। यह ऐसा बॉन्ड है जिसपे इक्विटी और ऋण की सुविधा प्राप्त है, यानी कि अगर आप चाहें तो इसको मार्केट में ले जाके बेच सकते हैं किसी सेकेंडरी मार्केट में, और आपसे कोई भी इंसान इसको खरीद सकता है। यह इस मामले में लीगल है, ठीक है। तो यह है इसकी एक खास बात है। हालांकि आप इसको कभी भी बैंक को रिटर्न करने के लिए तैयार नहीं हो सकते। आप बैंक से नहीं कहेंगे कि मैंने आपसे खरीदा है तो आप वापस लीजिए और मुझे इससे संबंधित जो भी धनराशि थी वह वापस कीजिए, यह कभी नहीं हो सकता। सब चीज़ें बैंक पर डिपेंड करेगी। अगर बैंक चाहता है कभी भी इसको वापस लेना तो आपको वो बोलेगा कि ठीक है मैं ऑर्डर निकालता हूँ, मैं सारे बॉन्ड वापस लूंगा सभी लोगों से और सबको पैसा दूंगा। तो ऐसी स्थिति में आपको आपकी पूरी धनराशि जो भी होगी ब्याज सहित आपको दे दी जाएगी वापस। बात इतनी क्लियर है, तो इसीलिए आज के लिए बहुत ज़्यादा चर्चाओं में बना हुआ है और न्यूज़ में हम देख रहे हैं कि जनरली ये आ जा रहा है, ठीक है। तो इससे संबंधित जो भी महत्वपूर्ण बातें थी वह सभी बातें आपको मैंने पूरी तरह से क्लियर कर दी गई है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको यह बात भी समझ में आ गई होगी। इसकी खास बात यह भी है कि कभी-कभी बैंक यह काम भी करता है कि वह इसको वापस तो अपनी मर्जी से लेगा जो भी इसके लास्ट डेट होगी, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि बैंक खुद इसका जो वैल्यू है वह गिरा दे और बाद में कहे कि जिस दर पे आपको मैंने बेचा था उससे कम पे खरीदूंगा। तो यह बात खास है अपने आप में कि इसमें इतने ज़्यादा रिस्क है। हालांकि इंटरेस्ट इसका बहुत ज़्यादा हाई है, लेकिन इसमें रिस्क इतने ज़्यादा हो गए हैं जिसकी वजह से लोग इसकी तरफ बढ़ना नहीं चाहते और बचते हैं कहीं ना कहीं इसको खरीदने से। इतनी बात क्लियर है सभी को। तो कुछ खास न्यूज़ आज के न्यूज़पेपर से अलग अलग सोर्सेज से जो भी हो सकती थी वह आपके साथ डिस्कस की गई है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग यह सेशन पसंद कर रहे होंगे, आपको चीज़ अच्छी लग रही होंगी। तो कमेंट बॉक्स भर दीजिए और अपने व्यूज़ हमें दीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, कुछ नई बातों को करेंगे, जानेंगे, समझेंगे। Thank you so much.